दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं कटहल के बारे में। कटहल के कई हेल्थ बेनिफिट्स हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि कटहल खाने के बाद या फिर कटहल खाने के साथ कौन सी चीजें ऐसी हैं जो बिल्कुल भी नहीं खानी चाहिए? आयुर्वेद में कटहल के साथ ऐसी पांच चीजों को खाने की मनाही है। जी हाँ, माना जाता है कि पांच चीजें कटहल के आगे पीछे या फिर साथ खाने से ये जहरीली बन जाती है। तो घर पर जब भी कटहल की सब्जी बने तो इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। वैसे कटहल के गुणों की बात की जाए तो कटहल में एंटीऑक्सीडेंट और लैक्टिक एसिड भरपूर मात्रा में होता है। रफेज से भरपूर कटहल पेट और वेट दोनों के लिए अच्छा होता है। ये इम्यूनिटी बूस्टर की तरह काम करता है, छोटी मोटी बीमारियों से आपको बचा कर रखता है। एनीमिया यानी कि खून की कमी में भी इसे खाना बहुत ही फायदेमंद होता है, क्योंकि इसमें आयरन की मात्रा बहुत ही ज्यादा होती है। तो जिनको भी अगर खून की कमी है शरीर में, उन्हें कटहल खाना चाहिए। इसके अलावा इसमें विटामिन बी पाया जाता है और साथ ही साथ कच्चा कटहल डायबिटिक पेशेंट के लिए बहुत ही अच्छा होता है। जिनका शुगर लेवल बढ़ा हुआ होता है ना, वे लोग अगर कटहल खाना शुरू कर देंगे, कटहल की सब्जी खाना शुरू कर देंगे तो ये ब्लड में इंसुलिन लेवल को सुधारता है, यानी पेनक्रियाज को इंसुलिन बनाने के लिए प्रोत्साहित करता है। इसलिए डायबिटिक लोगों के लिए कटहल तो वरदान है। चलिए मैं आपको कुछ चीजों के बारे में बताता हूं जिन्हें कटहल के साथ नहीं खाना है। तो सबसे पहली चीज है दूध। कटहल खाने के बाद कभी भी दूध नहीं पीना चाहिए। इतना ही नहीं, दूध पीने के बाद भी आपको कटहल का सेवन नहीं करना है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको दांत, खाज, खुजली, एक्जिमा है ना, इस तरह की भयंकर बीमारी यानी सोराइसिस तक की समस्या हो सकती है। तो दूध पीने के दो घंटे बाद तक या फिर कटहल खाने के दो घंटे के बाद दूध नहीं पीना है या दूध से बनी चीजें नहीं लेनी है। इसके अलावा दूसरी चीज है वो है पपीता। कटहल की सब्जी या फिर पके हुए कटहल खाने के बाद कभी भी पपीता नहीं खाना चाहिए। अगली चीज आती है भिंडी। अगर आप कटहल और भिंडी की सब्जियां खा रहे हैं तो ऐसा ना करें, क्योंकि इन दोनों के साथ सेवन करने से शरीर में कई तरह की समस्याएं होती हैं। त्वचा संबंधी समस्याएं हो जाएंगी, सफेद धब्बे हो सकते हैं। इसके अलावा शहद के साथ कटहल नहीं खाना है। अगर आप कटहल के साथ शहद खाते हैं तो ये आपके हेल्थ के लिए हानिकारक हो सकता है। कटहल खाने के बाद शहद का सेवन करने से शरीर में ब्लड शुगर लेवल बहुत ही तेजी से बढ़ता है। इसके अलावा पान, जी हाँ, पान नहीं खाना चाहिए। दुनिया भर में कई लोग ऐसे हैं जो खाना खाने के बाद पान खाते हैं, लेकिन यहाँ पर कटहल की सब्जी जिस दिन खा लिए ना, खाने के दो घंटे के अंदर आपको पान का सेवन नहीं करना है। अगर पान खाते हैं तो बहुत ही नुकसान पहुंचाता है। कटहल खाने के बाद पान खाने से शरीर में कई तरह की समस्याएं हो सकती है, तो इस बात का विशेष ध्यान रखें और कटहल खाने के बाद इन पांच चीजों से परहेज करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे शेयर कीजिएगा और ज्यादा से जरूर इस वीडियो को लाइक करते जाइए। धन्यवाद।